एच्टो दो, तो हम इस वडियो में बात हुएंगे सब्सेट के बारे में उसिंग डीकर्शन एक हमें सब्सेट डीर रहेगा इसका और पॉसिबल और पॉसिबल सब्सेट नहीं उसिंग रिकर्शन कि तो सबसे पहले सबसेट क्या क्या होंगे तौ सबसेट एक टो एम्टि सैट होगा जब हमकुछ भी सेट ना करें अधी होगा जब वन तू को सेउडिक करें चैफ करें टू को सेट करें ऐसे फोर को सेई करें ऐसे गर कि जब दो को सेट बनेगा वन टू को से देख करें वन थ्री को से डेक करें वन पोर को से देख करें और सुवांचों को जब फूल सेट हो जाए तो आधि थी यहां पर एक वासिप्रिटी होता है कि वन और टू वन chuck रहेत कि दोनों को अलग सेट मांळें में नहीं दोनों एकव जाए तो टोंतल पॉसीवीएटी कितन हेशनगा होता है कि यह तो हम इससे देल करेंगे यह तो नहीं करिंगे तो दो फस्रीटेश आता है से लिपतू गर्र het यह इसे होता है कि या तो हम एसे स्रेक्ट करेंगे या तो नहीं करेंगे, करेंगे या नहीं करेंगे, करेंगे या नहीं करेंगे तो तो टूटर, two raise power, two raise power n, these are the number of subset Possible अब हम बात करते हैं कि डिकर्शन्स हम कैसे कर सकते हैं तो डिकर्शन में रिचीस हम मैसीब है वह है डिवाइड कर प्रॉब्लम को और उसको कॉंकर करें तो एक बड़े प्रॉब्लम है उसको चोटा प्रॉब्लम बनाओ इसको सल्यूशन यूज़ करो बार प्रॉब्लम को सॉल्व करना है तो हम भी कह सकते हैं अगर सबसेट है तो हम इसे चोटा कैसे बना सकते हैं तो इसे में दो पॉसिब्लिटी आता है या तो वन को स्लेक्ट करें या तो वन को ना स्लेक्ट करें तो अगर वन को स्लेक्ट करते हैं तो हमें अब चोटा सेट आ गया तो स्क्रीन हम सॉल्व करेंगे और अगर हम वन को स्लेक्ट नहीं करते हैं तो हम ये छोटा सेक्ट की solve करेंगे तो अब इस question करें अब हमें करना है या तो हम 2 को select करें या तो 2 को select ना करें तो ये subset हो 2 को select कर रहा है और फिर अब 3 के बार में हम स्विचने हैं तो इसको ये लिख सकता है same to same positive इसमें आप है ये possibility आता है तो subset में 1.3 आजएरा तो 1.2 आजएरा तो 1.3 आजएरा तो 2.3 आजएरा तो 2.3 आजएरा 1.2.3.4.5.6.7.8 सारे possibility quantity आजएरा तो आप कोशन है कि हम इसे solve कर सकरे ले कब ये function को हम decide करने ले कि सबके लिए हम ले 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 अगर हम इसका decision ले ले और इसका ले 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 सारे के लिए decision ले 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 हम बहुत हैं एक base gets को hit किये हैं तो हम कह सकते हैं अगर एक function है इसका नाम subset है जो एक original set ले रहा है और एक high value है जो की जो की लिए हम decision ले रहे हैं जो की लेंग of original set है और एक answer set है जिसमें हम हमें value दालते जा रहे हैं तो आगर high जब सबके लिए decision हो जाता है तो हम क्या सकते हैं कि हम print कर देंगे answer set को और return करते हैं अब हमारे परस दो cases है कि अगर हम इस वाले index के लिए decision लेजी है तो हम आगे के लिए जाएंगे इस चीज़ के लिए पहले गार रोपस में answer दाले है जाता हम उसको select कर रहे हैं जाता हम उसको select कर रहे हैं तो यह हमारे cases बने हैं अब हम देखते time complexity क्या आता है time complexity हम देखे तो यहार एक step पे छोटे problem में creep रहा है दू छोटे problem में creep रहा है या तो हम लेंगे या तो नहीं लेंगे तो यह कब तक जाएगा जब अंदर वाले वाजी जीरो तक ना पहुंच है और उसका भी दो faces बने है तो टोटल हमारे कुछ कितने steps कितने बार आएंगे तो यह end steps होगे तो end step होगे तो two disparate time complexity होगे तो ऐसा हम कुशन के solve कर सकते है झाएंगे झाएंगे झार